हेलो एवरीवन, उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग स्वस्थ हैं। आज एक examination के बारे में मैं आपको बताने जा रहा हूँ जो बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी आप सभी लोगों को देता है, खासतौर पर उन लोगों के लिए जिनका मैथ्स वीक है, ठीक है। और SSC stenographer examination एक ऐसा एग्जाम है जो ट्वेल्थ पास के बाद आप दे सकते हैं, और इसमें अगर हम बात करें cutoff भी बहुत ज़्यादा हाई नहीं जाती है, और साथ ही साथ इस पर्टिकुलर examination की तैयारी आप अगर अभी से करेंगे तो जो SSC steno 2024 होगा उसमें कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। इस एग्जाम में एक खास चीज़ ये होती है कि आपको एक स्किल टेस्ट देना पड़ता है, आपको स्टेनोग्राफी आनी चाहिए, ठीक है। और कुछ लोग गलती क्या करते हैं, जब नोटिफिकेशन आता है तब स्टेनोग्राफी सीखना स्टार्ट करते हैं, और इतने लिमिटेड टाइम में नोटिफिकेशन आने के बाद एग्जाम में ज़्यादा टाइम आपको नहीं मिलता, तीन से चार महीने मुश्किल से मिलते हैं, उसमें आप एग्जाम की प्रिपरेशन भी ढंग से नहीं कर पाते, तो स्टेनोग्राफी कैसे सीखोगे। और उनका क्या होता है, अगर by chance tier one, by chance CGL वाले या सीएचएसएल वाले जो बच्चे तैयारी कर रहे होते हैं टीयर वन निकाल लेते हैं स्टेनो का, लेकिन फाइनली स्टेनोग्राफी का जो स्किल टेस्ट होता है उसमें फेल हो जाते हैं लास्ट मोमेंट पे और उनकी जॉब नहीं लग पाती। तो आप अभी से अगर एक टारगेट लेके अपनी तैयारी करेंगे तो इस एग्जाम में बहुत अच्छा आप स्कोर कर सकते हैं। तो सारी डिटेल्स इस स्टेनो 2024 examination के बारे में मैं आपको बताऊंगा इस video में। क्या सैलरी रहती है, किस तरह की पोस्ट होती है, cutoff क्या रहती है, ठीक है, previous year papers आप कहाँ से देख सकते हैं, कहाँ पे आप टेस्ट फॉर्म में free of cost previous year paper दे सकते हैं, आपका टाइम टेबल क्या होना चाहिए, सब्जेक्ट वाइज वेटेज क्या होती है टॉपिक्स की, everything will be discussed in this video. तो पूरी video एंड तक देखिएगा, बहुत ज़्यादा यूजफुल video होगी। तो स्टार्ट करते हैं, ठीक। सबसे पहले तो जिन लोगों का मैथ्स वीक है, ये जो लोग उनके लिए, क्योंकि इसमें मैथ्स नहीं आता। आप रेलवे के एग्जाम देते हैं उसमें भी मैथ्स आएगा, आप बैंकिंग के एग्जाम देंगे उसमें भी मैथ्स आएगा, एसएससी के भी सभी एग्जाम्स में मैथ्स होता है, सिर्फ stenographer एग्जाम को छोड़ के। तो मैथ्स अगर आपका वीक है तो this is the examination for you where you can get a very good job. और उसके बाद आपको सीजीएल देने की भी जरूरत नहीं है, क्योंकि इसकी जॉब ऑलरेडी अपने आप में ही अच्छी होती है और प्रमोशंस फास्ट होते हैं। तो इसके बाद आप डायरेक्टली अगर आप फ्यूचर में यूपीएससी की एम कर रहे हैं तो उसकी प्रिपरेशन कर सकते हैं। आपका यूपीएससी में भी मैथ्स नहीं आना, तो it can be your it can be your plan B for UPSC and plan A अगर आपका मैथ्स भी है तो। देखो यहाँ पे नोटिफिकेशन जो एसएससी ने कहा कि वो 16 जुलाई को रिलीज करेंगे, ठीक है, लगभग एक महीने का टाइम मिलता है, आप निकल नोटिफिकेशन के बाद फॉर्म को फिल कर सकते हैं। बाकी यहाँ पे एसएससी अभी लेटेस्ट में जैसे cpo का निकलना था, सिलेक्शन पोस्ट का निकलना था, उसके नोटिफिकेशन निकलने में थोड़ी देरी हो रही है। हो सकता है इसका क्योंकि अभी वेंडर्स हो सकता है एसएससी का डिसाइड ना हुआ हो, इस वजह से थोड़ी डिले हो रहा हो, लेकिन जब तक स्टेनो के एग्जाम की बारी आएगी कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, तब तक सारी चीजें स्ट्रीमलाइन हो चुकी होंगी, वेंडर फाइनलाइज हो चुका होगा, सारी चीजें हो गई होंगी, ठीक। एग्जाम कहा गया है इसका टीयर वन अक्टूबर और नवंबर में कराया जाएगा, ठीक है। अगर इसके eligibility की बात करें, दो तरह की जॉब होती है इसमें, एक ग्रेड सी होता है और एक ग्रेड डी होता है, ठीक है। ग्रेड सी में आपकी बयालीस सौ फोर्टी टू हंड्रेड और फोर्टी सिक्स हंड्रेड ग्रेड पे की जॉब्स आती हैं। ये सारी टर्म्स मैं आपको अभी थोड़ी देर में बताऊंगा, कंफ्यूज मत होना।
जितना ज्यादा ग्रेड पे होता है उतनी बड़ी लेवल की पोस्ट होती है। तो फोर्टी टू हंड्रेड हमारी लेवल सिक्स की और ये सेवन की लेवल की जॉब होती है। और ऐसी ग्रेड डी की पोस्ट होती है जो ट्वेंटी फोर हंड्रेड ग्रेड पे की पोस्ट होती है, जो लेवल फोर की जॉब्स होती है। ठीक है, जितना ज्यादा लेवल उतना बड़ी पोस्ट। तो फोर्टी सिक्स हंड्रेड में तो आपका वो वाला आ गया, जैसे इंस्पेक्टर हो गया, GST inspector, income tax inspector, ये सारे फोर्टी सिक्स हंड्रेड ग्रेड पे वाली जॉब्स हैं। अगर मैं बात करता हूँ फोर्टी टू हंड्रेड में जैसे सब इंस्पेक्टर है दिल्ली पुलिस, जो सब इंस्पेक्टर लेवल की पोस्ट होती है वो आता है। तो ये मतलब इंस्पेक्टर नहीं बनोगे आप, यहाँ पे stenographer ही बनोगे, लेकिन मैं लेवल के हिसाब से आपको स्प्लिट करने की बात बता रहा हूँ। तो ये सारी जॉब्स रहती हैं इसके अंदर। ग्रेड सी के अंदर eligibility eighteen to thirty years होती है और ग्रेड डी के अंदर eligibility होती है एटीन टू ट्वेंटी सेवन ईयर्स। बाकी एज रिलैक्सेशन ओबीसी कैटेगरी को तो तीन साल का, एससी एसटी कैटेगरी को पांच साल का, तो वो जो स्टैंडर्ड एज रिलैक्सेशन है वो आपको यहाँ पे मिलेंगी। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन इसमें जो देखी जाती है, इसमें देखा जाता है कि आप ट्वेल्थ पास हो या नहीं हो। ठीक है, तो अगर ट्वेल्थ हो गई है तो आप दे सकते हो। एज जो देखी जाएगी यहाँ पे आपकी वो एक अगस्त दो हज़ार चौबीस से देखी जाएगी, जहां तक मुझे लगता है। ठीक है, इसमें चेंजेस हो सकते हैं, लेकिन मेरे हिसाब से तो यही एज इसी डेट से देखी जानी चाहिए इस पर्टिकुलर एग्जाम के लिए। ये एसएससी का कैलेंडर था, उसमें एसएससी ने ये सारी की सारी चीजें बताई थी। ठीक है, एमटीएस एग्जाम है एक, उसके बाद आपका सिलेक्शन stenographer examination, ये देख सकते हैं आप। चलूं क्या आगे अब मैं, अब इसके अंदर मैंने आपको बताया तीन तरह की पोस्ट होंगे, एक तो 2400 ग्रेड पे की हो गई, एक आपकी 4200, 4600, इन दोनों का सिमिलर चीज चलती है और इसका थोड़ा सा अलग चलता है ग्रेड डी के लिए, ये ग्रेड सी के लिए। इसके अंदर अगर आपकी एक्स सिटी में देखी जाए तो ग्रोस सैलरी 2400 वाली पोस्ट की है 54,000, ठीक है, और ऐसे वाई जेड सिटी में थोड़ी थोड़ी कम हो जाएगी, तो आप मिनिमम 45,000 मान सकते हैं और 45,000 से इसके बीच में आपकी सैलरी मिलेगी मिलेगी ग्रोस। और ग्रेड सी पे आपका सिलेक्शन होता है, अगर लेवल सिक्स पे होगा तो ग्रोस सैलरी 73,000 समथिंग, और लेवल सेवन के अंदर आपकी ग्रोस सैलरी 92,000 समथिंग चली जाएगी। क्या ये चीज समझ में आई एक्स सिटी के अंदर? ठीक है, और वाई जेड सिटी में थोड़ा थोड़ा कम बार लो, जेड सिटी में इसे आप मान के चलो कि 8,000 के आसपास, 80,000 के आसपास, और ये थोड़ा सा आपका 65,000 के आसपास, ऐसा कुछ हो सकता है। ठीक है, रफ आइडिया। तो काफी अच्छी सैलरी आपको यहाँ पे मिलेगी। आगे मैं चलता हूँ, ये प्रेजेंट का बता रहा हूँ, लेकिन जब तक आपकी ज्वाइनिंग आएगी तो दो बार डीए और इंक्रीज हो जाएगा, तो सैलरी आपकी और ज्यादा होगी जब आप अभी अगर सीजे स्टेनो 2024 से ज्वाइन करेंगे तो। वैकेंसीज 2023 के अंदर हमारे पास ये बयालीस सौ या छियालीस सौ ग्रेड पे की जो पोस्ट है उनके लिए इतनी थी, और टोटल ग्रेड डी के लिए जो हमारे पास वैकेंसी थी 2400 ग्रेड पे पोस्ट के लिए वो इतनी थी, तो टोटल 1232 वैकेंसीज थी। और स्टेनो 2022 के अंदर हमारे पास वैकेंसी काफी ज्यादा थी, क्योंकि ये दो साल की मर्ज होकर आई थी, तो 3960 वैकेंसीज थी हमारे पास।
ठीक है। ऑन एन एवरेज अप्रोक्सीमेट अगर हम देखें तो आप मान के चलिए कि जो हमारी वैकेंसी जो होती है वो थाउजेंड से टू थाउजेंड के बीच में जनरली वेरी करती है, ठीक है। तो कितनी भी हो सकते हैं, हो सकता है फिफ्टीन हंड्रेड आए, सिक्सटीन हंड्रेड, वन ट्वेंटी फोर में, हमें इसके बारे में आइडिया नहीं है, ठीक है। stenographer का पेपर देने वाले बच्चे भी लिमिटेड होते हैं, ठीक है। कुछ लोगों को तो यही नहीं पता होता टीयर वन में कोई स्किल टेस्ट वगैरह नहीं होता, तो वो वैसे ही stenographer नाम सुन के भरते ही नहीं है फॉर्म को, ठीक है। तो आप अच्छे तरीके से तैयारी करेंगे, अभी से तैयारी करेंगे तो आपके चांसेस सिलेक्शन के काफी अच्छे बन जाएंगे। मैं अभी आपको cutoff वगैरह भी दिखाऊंगा। जैसे वैकेंसीज भी होती है ना, तो अलग अलग डिपार्टमेंट में स्प्लिट होती हैं, तो आपसे प्रेफरेंस मांगी जाती है। जैसे stenographer ग्रेड सी की cutoff आप क्लियर करते हो, स्किल टेस्ट क्लियर करते हो, तो आपसे प्रेफरेंस मांगी जाएगी कौन सा डिपार्टमेंट आप ज्वाइन करना चाहते हो। आपकी प्रेफरेंस के हिसाब से आपको डिपार्टमेंट दिया जाता है। प्रेफरेंस और मेरिट, आपका स्कोर कितना है, और हर डिपार्टमेंट में डिपेंड करता है उसकी लोकेशन कहाँ पे है। कुछ की ऑल ओवर इंडिया लोकेशन होती है, कुछ की एक पर्टिकुलर स्टेट में ही होता है, वो सब आपको चूज करना पड़ता है। तो हर डिपार्टमेंट में आपको जाने का मौका stenographer एग्जाम से भी मिलता है। जैसे एक ग्रेड सी की लिमिटेड वैकेंसीज थी तो इतना है। कुछ कुछ पोस्ट के लिए ऐसा हो सकता है किसी पर्टिकुलर कैटेगरी में वैकेंसी ना हो, लेकिन आपको ओवरऑल टोटल देखनी है कि टोटल वैकेंसी हमारे पास कितनी निकल के आई। ऐसी ग्रेड डी, इसकी अलग अलग डिपार्टमेंट्स होंगे, उनके अंदर अलग अलग वैकेंसी होगी। पिछले साल का ही दिखा रहा हूं मैं वैकेंसी, इससे पह, पहले में मतलब हर साल चेंज होता रहता है ये, ठीक है। नंबर ऑफ डिपार्टमेंट्स भी ऐड या सब्ट्रैक्ट होते रहते हैं depending upon vacancies. Expected timeline की अगर मैं बात करूं, देखो टीयर वन आपका लास्ट ईयर भी अक्टूबर में हुआ था, इस बार भी नोटिफिकेशन में अक्टूबर नवंबर लिखा है, ठीक है। अगर अक्टूबर में हो जाता है टीयर वन तो आपका जो स्किल टेस्ट होगा टीयर वन जो क्वालिफाई करेंगे, टीयर वन दो सौ नंबर का होता है, इसके बेसिस पे ही आपकी मेरिट बनती है, ठीक है। इसमें आपको मैक्सिमम स्कोर करना है, ठीक है। और अगर इसकी फिर टीयर वन की cutoff आएगी, टीयर वन की cutoff आपने क्लियर करी तो आपका स्किल टेस्ट कराया जाएगा, जो कि हो सकता है मोस्ट प्रोबेबली जनवरी में हो। और जो फाइनल रिजल्ट है फिर आपका लगभग उसके एक महीने के अंदर आपका फाइनल रिजल्ट भी आ जाता है। तो लगभग ऐसी कुछ टाइमलाइन हो सकती है, पिछले साल जैसा सही सब कुछ चलेगा तो। अगर मैं बात करता हूँ टीयर वन examination में क्या क्या है इसके, देखो एक तो आपका रीजनिंग हो गया, पचास क्वेश्चन कितने नंबर के, पचास नंबर के। जनरल अवेयरनेस हो गया, पचास क्वेश्चन कितने नंबर के, पचास नंबर के। और आपका इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन हो गया आपका सौ क्वेश्चन हो गया आपके सौ नंबर के। तो दो सौ क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। जो पेपर है आपका वो कितने नंबर का है, दो सौ नंबर का आपका पेपर होगा। एक क्वेश्चन का एक नंबर है, नेगेटिव मार्किंग आपकी जीरो पॉइंट टू फाइव की होगी अगर आपने गलत कर दिया। दो घंटे मिलते हैं, टाइम की कमी बिल्कुल भी नहीं रहती, आप प्रॉपर दो घंटे में पेपर दे पाते हैं। क्यों? क्योंकि आप यहाँ पे ध्यान देंगे कि इंग्लिश का जो सेट है ये आपके सौ क्वेश्चन है, ये बहुत कम टाइम में आप कर सकते हैं। जनरल अवेयरनेस के भी कम टाइम में हो जाते हैं, रीजनिंग में थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन यहाँ पे टाइम का कंस्टेंट ज्यादा बच्चों को नहीं होता, प्रॉपर टाइम मिल जाता है उन्हें सारे क्वेश्चंस को सोल्व करने का, ठीक है। तो रीजनिंग में भी ये नहीं है कि बहुत अच्छी स्पीड चाहिए, आपने रीजनिंग एक बार अच्छे से पढ़ ली, लिमिटेड syllabus होता है, आपको क्वेश्चंस करने में दिक्कत नहीं आती। रीजनिंग में बहुत बच्चे होते हैं जो पचास में से पचास लेके आते हैं। जीके में नंबर कटते हैं, ठीक है, क्योंकि पचास क्वेश्चन है, जीके में thirty thirty five is a very good score, और इंग्लिश के अंदर बच्चे नाइन्टी तक भी ले आते हैं, ठीक। तो इंग्लिश में अगर आप 90 को टारगेट कर लें और इसमें आप से 30 को टारगेट कर लें और रीजनिंग में आप 45 टारगेट कर लें तो that's a very very good score. ठीक है, तो 120, 165 हो गया, नॉर्मलाइजेशन भी होगा तो हो सकता है 170 तक पहुंच जाओ, तो आपको ग्रेड सी की पोस्ट भी मिल जाएगी, टॉप पोस्ट जो होती है। ठीक है, और ये सारे सब्जेक्ट आपको सीजीएल, सीएचएसएल अगर और एग्जाम्स भी दे रहे हो उन सबके लिए तो पढ़ना ही है, तो सब कुछ syllabus वही है सेम। चलूँ आगे अगर मैं, तो सीजीएल की टारगेट कर रहे हो तो टीयर वन के लिए आपको अलग से नहीं पढ़ना, बस आपको स्टेनोग्राफी सीखनी पड़ेगी। ठीक, stenographer क्यों? एक तो इसकी cutoff जाती है लो, क्यों? क्योंकि स्किल टेस्ट भी होता है जिसमें मैक्सिमम बच्चे फेल हो जाते हैं जो पहले से तैयारी करके नहीं चल रहे होते, लास्ट मोमेंट पे स्टार्ट करते हैं। हायर ग्रेड पे की पोस्ट मिलेगी, फास्ट प्रमोशन होते हैं इसके अंदर, 2400 ग्रेड पे भी है, तो तीन से पांच साल के अंदर आप बयालीस सौ, छियालीस सौ ग्रेड पे तक भी पहुंच सकते हो। ठीक है, आपको अदर एसएससी एग्जाम दोबारा नहीं देने पड़ते। सीजीएल, सीएचएस, जैसे सीएचएसएल दिया उसमें 2400 ग्रेड पे मिला तो दोबारा सीजीएल देते हो आप बेटर पोस्ट, बेटर ग्रेड पे पाने के लिए, या सीएचएसएल दिया 1900 ग्रेड पे की पोस्ट लगती है आपके एलडीसी की, उसके बाद फिर प्रमोशन, फिर बेटर पोस्ट के लिए सीजीएल दोगे, एमटीएस दिया तब भी फिर दोबारा देना पड़ता है। इसमें ये जरूरत नहीं पड़ती। जनरली आप मैक्सिमम बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं स्टेनो एक बार कर लिया तो वो सेटिस्फाइड रहते हैं अपनी जॉब से। ठीक है, जो 2400 ग्रेड पे वाले हैं वो कई बार उन्हें लगता है कि यार तीन से पांच साल वेट क्या करना, सीजीएल देके निकल जाओ, तो वो दे भी देते हैं। लेकिन जिनका 4200, 4600 ग्रेड पे पे होता है उन्हें दिक्कत नहीं होती। ठीक है, अब किसी का होता है सपना कि यार मुझे तो इंस्पेक्टर ही बनना है, तो उसमें भी ऑप्शन होता है। जैसे 2400 ग्रेड पे पे आपका सिलेक्शन हुआ तो जब आप सीनियर पे जाओगे तो डिपेंड करता है कि इंस्पेक्टर वाली वैकेंसी कितने, प्रमोशन के टाइम पे आप अपना ग्रेड भी चेंज कर सकते हैं कि इंस्पेक्टर वाले में जाना है या स्टेनोग्राफी वाले में ही आपको रहना है। ठीक है, उसकी डिटेल्स हो सकता है आपको और यूट्यूब चैनल पर और अच्छे से मिल जाए, या फिर कभी मैं किसी stenographer का इंटरव्यू लूंगा तो आपको डिटेल में सारी चीजें और बता दूंगा। अभी तो फिलहाल हम चीजों को समझते हुए आगे बढ़ते हैं। ठीक है, अब एक बार आपने जो इसमें स्टेनोग्राफी जो अभी मैं बताऊंगा आपको shorthand, वो आपने सीख ली तो आपके बहुत सारे स्टेट के भी स्टेनोग्राफी के पेपर निकलते रहते हैं, उसमें भी आपको मदद मिलेगी। और मैथ्स, इंग्लिश, जीके, रीजनिंग तो सब में कॉमन होता ही है। हो सकता है स्टेट के एग्जाम में मैथ्स भी पूछा जाए तो फिर आपको मैथ्स पढ़ना पड़ेगा, लेकिन एसएससी के एग्जाम, स्टेनोग्राफी examination में आपको मैथ्स नहीं करना। ठीक है, टीयर वन के बारे में मैंने आपको बता दिया कि कैसा प्रोसेस रहेगा, मल्टीपल शिफ्ट में एग्जाम होगा तो नॉर्मलाइजेशन भी कंडक्ट कराया जाता है। इसके बाद टीयर वन आपने क्वालिफाई करा तो उसके बाद आपका स्किल टेस्ट कंडक्ट कराया जाता है। पहले स्टेनो में बहुत टाइम दे देते थे स्किल टेस्ट में, तो बच्चे जो स्टेनोग्राफी नहीं भी सीख आती होती टीयर वन के बाद कर पाते थे। ठीक है, स्टेनोग्राफी की प्रैक्टिस, और उससे हम देखते थे cutoff में भी क्या कहते हैं थोड़ी ज्यादा जाती थी। लेकिन अभी एसएससी ज्यादा टाइम नहीं देता। टीयर वन हुआ उसके दो महीने में आपका स्टेनोग्राफी का टेस्ट, दो महीने में बच्चे स्टेनोग्राफी सीख के उसकी प्रैक्टिस करके एग्जाम नहीं निकाल पाते।
इसलिए आपको अभी से मैं इसलिए बता रहा हूँ कि आप प्रिपेयर कर पाएँ इस चीज़ के लिए। और कैसे सीखना है, बहुत सारे बच्चे गांव में बिलोंग करते होंगे, बहुत दूर जगह पे बिलोंग करते होंगे, जो कहीं जाके स्टेनोग्राफी नहीं सीख सकते, ठीक है, उनके नॉन में कोई नहीं है जो उन्हें सिखा सके। तो उसके लिए हम स्टेनोग्राफी की क्लासेस भी आप लोगों को प्रोवाइड कराएंगे। बहुत मिनिमल चार्जेस के साथ आप घर बैठे बैठे स्टेनोग्राफी सीख सकते हैं और आपके डाउट्स भी क्लियर कर दिए जाएंगे डाउट ग्रुप की मदद से, ठीक है। उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा अभी थोड़ी देर में, ठीक है। इसके अंदर क्या होती है, स्टेनोग्राफी का जो टेस्ट होता है इसके अंदर डिक्टेशन कराई जाती है। मतलब कोई भी, मैं एक स्पोक्स पर्सन हूं, मैं बोलूंगा, मेरी स्पीड क्या होगी, अगर आपको इंग्लिश में स्टेनोग्राफी देनी है, ठीक है, तो मैं क्या करूंगा, एक डिक्टेशन करूंगा, ठीक है, दस मिनट तक मैं बोलूंगा हंड्रेड वर्ड पर मिनट की स्पीड से, ठीक है। इंग्लिश के लिए क्या है, नेक्स्ट पेज पे चलता हूं, वहां पे ज्यादा अच्छे से समझ आएगा। मैं आपको अगर इंग्लिश क्या, इंग्लिश में आप स्टेनोग्राफी देना चाहते हो टेस्ट, स्किल टेस्ट, तो मैंने हंड्रेड वर्ड पर मिनट की स्पीड से मैं क्या करूंगा, दस मिनट तक बोलूंगा। आपको अपनी कॉपी में वो लिखना पड़ेगा shorthand में। जनरली क्या होता है, जैसे shorthand किस तरह की लैंग्वेज होती है, एक छोटे से एग्जांपल से, जैसे ये वाला सेंटेंस है, ठीक है, तो ये सेंटेंस हम इंग्लिश में लिखेंगे तो ऐसे, लेकिन इंग्लिश shorthand में लिखेंगे तो वो कुछ इस तरीके से होगा। जैसे कि पूरा वर्ड है वी हैव, तो वो यहाँ पे इतने से, से डिनोट कर दिया, तो बहुत कम टाइम में ये चीज हम लिख पाते हैं, ठीक है। यही लर्निंग होता है, एक तरह से हम लैंग्वेज सीखते हैं, फोनेटिक बेस्ड होता है, जो हम बोलते हैं उसके बेसिस पे सारी की सारी चीजें लिखते हैं। इतनी मुश्किल नहीं होती, कुछ लोग आपसे कहेंगे बहुत मुश्किल है, लेकिन अगर आप डेली बेसिस पे डेढ़ से दो घंटा इसकी प्रैक्टिस करेंगे तो सात आठ महीने में बहुत अच्छी आपकी स्टेनोग्राफी हो जाती है। बाकी हर पर्सन का लर्निंग की स्पीड अलग होती है, बट अभी हो सकता है देखने में आपको लगे क्या उर्दू जैसी भाषा है, लेकिन ठीक है, हो जाएगा। सीख, जो सीखते हैं बच्चे, प्रैक्टिस करते हैं, आराम से बच्चे कर लेते हैं। ऐसे ही अगर टाइप्स ऑफ स्टेनोग्राफी की बात करें तो अलग अलग होती है। इंग्लिश में यहाँ पे तीन तरह की स्टेनोग्राफी की लैंग्वेज होती है, ऐसे हिंदी में भी होता है दो तरह की, ठीक। अब इसमें जनरली हम जो कराएंगे आपको वो पिटमैन shorthand होगा, और हिंदी में जो हम कराएंगे आपको वो मानक होगा। कोई भी एक आपको सीखनी है, आप इंग्लिश वाली सीखें जिसमें आप कंफर्टेबल हो उसमें। अगर आपको इंग्लिश टाइपिंग आती है ऑलरेडी तो आप इंग्लिश shorthand ही सीखें, ठीक है। इंग्लिश में पढ़े हुए तो इंग्लिश ही सीखें, हिंदी में करना चाहो तो हिंदी shorthand भी आप सीख सकते हो, हिंदी की टाइपिंग फिर आपको सीखनी पड़ेगी। टाइपिंग उसी लैंग्वेज में होगी जिस लैंग्वेज में आप shorthand करोगे, ठीक है। तो लॉन्ग रन में जनरली लोग इंग्लिश को, मतलब इंग्लिश की shorthand का ज्यादा काम पड़ेगा आज के लेवल हिसाब से। बाकी जब आप एग्जाम देके क्लियर कर जाओगे तो आपको दूसरा भी सीखना पड़ेगा। मान लो आपने इंग्लिश में shorthand दी, एग्जाम आपने क्लियर कर लिया इंग्लिश में टाइपिंग करके, जब आप डिपार्टमेंट ज्वाइन करोगे तो आपको हिंदी shorthand भी आनी चाहिए, तो वो आपको टाइम देंगे कि इतने टाइम के अंदर आप हिंदी shorthand सीख लो, ठीक है। आप हिंदी से क्लियर करके जा रहे हो तो आपको फिर इंग्लिश सीखनी पड़ेगी डिपार्टमेंट ज्वाइन करने के बाद, ठीक है, फिर उसका टेस्ट होगा। तो बाकी हम तो आपको दो कोर्स के अंदर जो हमारा अभी स्टेनोग्राफी का मैं बताऊंगा उसमें दोनों चीजें सिखाएंगे, हिंदी वाली भी इंग्लिश वाली भी, उसके डिक्टेशन भी प्रोवाइड करेंगे, जिससे कि आपको कोई दिक्कत ना आए। चलो फिलहाल मैं आगे बढ़ता हूँ, आप अपनी मर्जी से कोई भी ऑप्ट कर सकते हैं, ठीक है। हिंदी की कुछ इस तरीके से सिखाई जाएगी आपको, ठीक है। इसमें भी एंगल्स वगैरह बहुत सारी चीजें होती हैं, ठीक है। ग्रेड से के लिए जो डिक्टेशन होगी वो हंड्रेड वर्ड पर मिनट के हिसाब से होगी, और ग्रेड डी के लिए जो डिक्टेशन होगी वो आपकी अस्सी वर्ड पर मिनट के हिसाब से होगी।
ग्रेड सी के लिए 100 वर्ड पर मिनट के हिसाब से होगी और ग्रेड डी के लिए आपकी 80 वर्ड पर मिनट के हिसाब से आपकी डिक्टेशन होगी, ठीक है। तो उस हिसाब से आप टाइपिंग स्पीड भी कैलकुलेट कर सकते हैं। और जो डिक्टेशन होगी, मान लो यहाँ पे 10 मिनट तक आपकी डिक्टेशन प्रोवाइड करी गई, तो यहाँ पे कितना हो गया, 1000 वर्ड्स हो गए, जिसे आपको टाइप करना है कितने टाइम के अंदर। ग्रेड सी के लिए मैं बात कर रहा हूँ इंग्लिश में, तो ये हो गया 10 मिनट के अंदर, मतलब फिफ्टी फोर्टी मिनट्स के अंदर, तो 25 वर्ड पर मिनट की स्पीड चाहिए। अगर मैं बात करता हूं यहाँ पे ग्रेड डी के लिए, तो 80 इंटू में 10 800 वर्ड्स होंगे, और इसके लिए आपको ग्रेड डी के लिए जो टाइम मिलेगा वो मिलेगा 50 मिनट्स, तो ये हो गया आपको 16 वर्ड पर मिनट की टाइपिंग स्पीड यहाँ पे चाहिएगी। क्लियर। ऐसे ही अगर हिंदी की बात करें तो हिंदी में अगेन 10 मिनट की डिक्टेशन होगी 100 वर्ड पर मिनट से ग्रेड सी के लिए, तो 1000 वर्ड्स, और यहाँ पे आपको टाइम दिया जाएगा हिंदी के लिए ग्रेड सी में आपको मिलेंगे 55 मिनट्स, और अगर 80 वर्ड पर मिनट की स्पीड से डिक्टेशन हुई 10 मिनट तक तो 800 वर्ड्स, और यहाँ पे आपको टाइम मिलेगा 65 मिनट्स का। तो उस हिसाब से आप अपनी टाइपिंग स्पीड कैलकुलेट कर सकते हैं कि क्या चाहिए। क्लियर हो गया? ठीक है, चलते हैं आगे। ये वाली स्लाइड फिलहाल छोड़ देना, यहाँ पे हल्का सा एरर था। नेक्स्ट पार्ट पे चलते हैं कि cutoff क्या रहती है। आपने टीयर वन examination दिया दो, दो सौ नंबर का, ये 2023 की मैं बता रहा हूँ, और 2023 के अंदर कंपटीशन काफी ज्यादा हाई था, जिसकी वजह से जो हमारी cutoff लगी थी, जो एक्सपेक्टेड टीयर वन की cutoff होती है उससे कहीं ज्यादा आई थी। अगर हम बात करें यहाँ पे टीयर वन की, आप cutoff देख सकते हैं सभी कैटेगरीज की, अनरिजर्व कैटेगरी की, ओबीसी कैटेगरी की, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की एंड सो ऑन। ठीक है, ये किसकी है, ग्रेड सी की है, जिसकी वैकेंसीज कम होती है। फिर ग्रेड डी की cutoff आएगी कैटेगरी वाइज, तो आप यहाँ पे हर कैटेगरी की देख सकते हैं। जैसे अनरिजर्व कैटेगरी की हमारे पास 131 है, ओबीसी की 125 है, ईडब्ल्यूएस की 126 है। ऑल्दो जो टीयर वन की cutoff है वो ज़्यादा मैटर नहीं करती, क्योंकि जो फाइनल cutoff आएगी, क्योंकि यहाँ पे कैंडिडेट बहुत ज़्यादा है वैकेंसीज के, तो फिर cutoff और बढ़ जाएगी। तो जिनका टीयर वन की cutoff बाउंड्री भी क्लियर होती है उनके फाइनल सिलेक्शन के चांसेस नहीं रहते। ठीक है, तो अब आगे बढ़ते हैं हम। अब जैसे जो फाइनल cutoff लगी थी इस बार, जैसे ग्रेड सी की अगर मैं फाइनल cutoff बताऊं तो अनरिजर्व कैटेगरी से डिपार्टमेंट ऑफ वाटर रिसोर्सेज में जो मिनिमम cutoff गई थी वो 152.63 मार्क्स गई थी। ठीक है, फिर 154, ये ग्रेड सी की है, ये बयालीस सौ ग्रेड पे की जॉब्स थी, या वरना बयालीस सौ छियालीस सौ जनरली दोनों तरह के होते हैं, पिछली बार सिर्फ बयालीस सौ थे। तो ये आपकी cutoff गई थी मिनिमम।
ठीक है, इस तरीके से अगर पूरा चार्ट मैं आपको दिखा दूं तो ग्रेड डी की मिनिमम cutoff कितनी है, ग्रेड सी की मिनिमम cutoff कितनी है कैटेगरी वाइज पिछले साल की, आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो जैसे अगर आप देखेंगे एसटी कैटेगरी के अगर आप एस्पिरेंट हैं तो आप 116.83 मार्क्स अगर आपके 200 में से आ गए तो आपको एक जॉब मिल गई एसएससी स्टेनो के थ्रू। तो आप स्किल टेस्ट सभी लोगों को अच्छे से प्रिपेयर करना है। तो खास तौर पर जिनकी cutoff कम जाती है तो वो स्टेनोग्राफी पे बहुत ज्यादा ध्यान दें। जैसे एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट्स हैं, इनकी cutoff कितनी गई है, सिर्फ 53.32 मार्क्स। ठीक है, आपको स्टेनोग्राफी सीखनी है, 200 में से 50 से ज्यादा नंबर तो आप लेके आ जाओगे अगर आपने रीजनिंग भी अच्छे से कर लिया। ठीक है, और खाली रीजनिंग और इंग्लिश के भरोसे चले गए, जीके छुआ भी नहीं, तब भी आप जो रिक्वायर्ड नंबर है cutoff के लिए उसे ज्यादा स्कोर कर सकते हैं। तो ये सारी की सारी चीजें आप लोगों के लिए हैं, आप एक बार देख लीजिए और अपनी तैयारी में अच्छे तरीके से लग जाइए। ठीक, syllabus की बात करता हूँ, टीयर वन में जो इंग्लिश का टॉपिक वाइज किस टॉपिक से कितने कितने क्वेश्चन आते हैं 2023 में जो आया था वो मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ, आप यहाँ पे देख सकते हैं। ठीक है, इनकी प्रैक्टिस क्लासेस भी हमने यूट्यूब पे शायद डाली होंगी, तो आप इंग्लिश वाला फोल्डर जो है क्रैश कोर्स का उसमें चेक करेंगे तो आपको previous year chapter wise practice session भी सर के दिख जाएंगे। ठीक है, ऐसे ही अगर मैं बात करता हूँ रीजनिंग में किस टॉपिक से कितने कितने क्वेश्चंस हैं वो आपको यहाँ पे दिख जाएंगे। टोटल पिछली बार छह शिफ्ट में पेपर हुआ था तो टोटल क्वेश्चंस और एक शिफ्ट में अप्रोक्सीमेटली कितने क्वेश्चन आए किस टॉपिक से, आपको वो यहाँ पे आइडिया लग जाएगा। इन सबको फ्री क्विज फॉर्म में भी मैंने RBE की वेबसाइट पे डाल दिया है, आप एज ए टेस्ट भी दे सकते हैं, डिटेल सोल्यूशन उनके अवेलेबल नहीं है। ठीक है, जनरल अवेयरनेस चैप्टर वाइज किस टॉपिक से कितने कितने क्वेश्चन, जैसे बायोलॉजी के तीन क्वेश्चन थे हर शिफ्ट में, केमिस्ट्री के लगभग चार क्वेश्चन, फिजिक्स का लगभग एक क्वेश्चन मान लो हर शिफ्ट में रहा होगा, इकोनॉमिक्स के हर शिफ्ट में सात क्वेश्चन, ज्योग्राफी के हर शिफ्ट में चार क्वेश्चन, हिस्ट्री के सात क्वेश्चन, इस तरीके से वेटेज स्प्लिट थे। आप देखें करंट अफेयर्स के सिर्फ साढ़े चार क्वेश्चन, मतलब पचास में से सिर्फ चार से पांच क्वेश्चन करंट अफेयर्स के थे, बाकी सारे इन चीजों के थे। डांस के इकलौते डांस फॉर्म से ही तीन क्वेश्चन, ठीक है, जहां करंट अफेयर्स करने में बहुत ज्यादा टाइम लगता है, डांस फॉर्म तो आप एक छोटी सी एक घंटे की वीडियो जैसे दो तीन घंटे में अच्छे से याद कर सकते हो वो कर लो, तो भी तीन के तीन क्वेश्चन आप कर सकते हो। तो ये मैंने आपको स्प्लिट करके दिखा दिया, तो किस तरीके से आप अपने हिसाब से प्लान बना सकते हो, किस तरीके से पढ़ना चाहिए। ठीक है, तो करंट अफेयर्स को अगर छोड़ दिया जाए तो ये सारा तो आपको सारे एग्जाम्स में, आप आज एग्जाम दें या दो साल के बाद एग्जाम दें, तीन साल के बाद दें, ये सारी चीजें तो नहीं बदलेंगी, है ना, जिसमें करंट अफेयर्स वाला पोर्शन ही आपका चेंज होगा, या बुक्स एंड ऑथर्स में करंट अफेयर्स के कुछ क्वेश्चन बन गए तो वो चेंज होगा। तो ये सारी चीजें तो आपको हर एग्जाम के लिए करनी है, एक बार अच्छे से प्रिपेयर कर लीजिए, आपको बहुत ज्यादा फायदा मिलेगा। ठीक है, रीजनिंग बहुत कम टाइम में आप कर सकते हैं, डेली दो घंटे भी पढ़ेंगे तो दो महीने में कंप्लीट रीजनिंग हो जाएगी आपकी। इंग्लिश में इंग्लिश मीडियम बैकग्राउंड से हो तो फिर तो क्या ही कहने, आप तीन से चार महीने में दो दो घंटे पढ़ के बहुत अच्छे से निकाल लोगे। और अगर हिंदी मीडियम बैकग्राउंड से हो तो अभी भी आपके पास टाइम है, आपके एग्जाम में लगभग आठ महीने हैं, और उस टाइम को यूटिलाइज करके इंग्लिश में भी बहुत अच्छा स्कोर आप कर सकते हो। क्लियर है ये चीज?
बोलने में हो सकता है आपको लग रहा हो जब मैं चीजें बता रहा हूं तो बहुत आसान लग रही हो, लेकिन इतनी भी आसान नहीं होंगी। आपको दिन का आठ से सात से आठ घंटे निकालना है पढ़ाई के लिए, और एक साल आप जिंदगी का सात से आठ घंटे पढ़ाई को डिवोट कर दीजिए सारी चीजों को छोड़ के, एक बहुत अच्छी सरकारी नौकरी आप पा सकते हैं। कहने को लगता है कि कंपटीशन इतना ज्यादा है, एक परसेंट का भी सिलेक्शन रेट नहीं है, एक परसेंट लोग पढ़ने वाले भी नहीं है, रियलिटी यही है। सिलेक्शन रेट कम है तो पढ़ने वाले लोग भी नहीं है इतने। आप अगर अपने आजू बाजू देखें या खुद को ही देखें, क्या आप मुझे कह सकते हो कि पिछले एक महीने से लगातार आप आठ, आठ घंटे पढ़ रहे हो? अगर आप में से ऐसा कोई बच्चा है जो पिछले एक महीने से लगातार विदाउट एनी ब्रेक आठ घंटे रोज का पढ़ रहा है, तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना। और मैं गारंटी के साथ कहता हूं कि वो बच्चा अगर कोई ऐसा है तो वो पूरा एक साल अगर ये सीक्वेंस फॉलो कर ले और उसकी सरकारी नौकरी ना लगे, ऐसा हो नहीं सकता। ठीक है, चलिए आगे बढ़ता हूं अब मैं। ठीक है, पढ़ना आसान काम नहीं है। ठीक है, सुनने में तो लगता है कि हाँ सर ऐसे ऐसे कर लेंगे हो जाएगा, लेकिन आपको पढ़ना पड़ेगा। ठीक है, और पढ़ोगे तो इंटरेस्ट भी बनेगा। अगर पहले ही पढ़ाई से हार मान जाओगे तो कुछ नहीं होगा। ये सारे पेपर जो पिछले साल पेपर हुआ था, मैंने टेस्ट की फॉर्म में आरबी की वेबसाइट पे फ्री ऑफ कॉस्ट डाले हुए हैं। आप सब्जेक्ट वाइज टेस्ट देना चाहें सब्जेक्ट वाइज दे सकते हैं, आप फुल फुल लेंथ देना चाहें जैसा एग्जाम में होता है बिल्कुल वैसे इंटरफेस में वैसा भी दे सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, आप अपना प्रेजेंट लेवल चेक कर सकते हैं कि आप कितना स्कोर कर पा रहे हैं प्रीवियस ईयर पेपर में, उस हिसाब से अपनी प्रिपरेशन को आगे लेके जा सकते हैं। सारी पीडीएफ भी टेलीग्राम चैनल पे फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है, आप वहां से पेपर्स की पीडीएफ फॉर्म में देखना चाहें तो वो भी देख सकते हैं। ठीक है, अब बारी है कि किस तरह से हमें प्लान करना चाहिए स्टेनोग्राफी सीखने का। ठीक है, और उसके बाद फिर मैं आपको कोर्सेज के बारे में भी बताऊंगा जो हमारा कोर्स है। एट मंथ्स इनफ है प्रिपरेशन के लिए इस पर्टिकुलर एग्जाम की, आप मान के चलिए। ठीक है, आठ से नौ महीने में तो हम कहते हैं सीजीएल की प्रिपरेशन हो जाएगी, जिसमें मैथ्स भी है। ठीक है, इसमें मैथ्स नहीं है और आप कर सकते हैं अच्छे तरीके से। सबसे ज्यादा टाइम सीजीएल में प्रिपरेशन में मैथ्स में ही जाता है। स्टेनोग्राफी और टाइपिंग आपको साथ के साथ अभी से स्टार्ट करना पड़ेगा, लास्ट मोमेंट पे कुछ भी नहीं होगा। ठीक है, स्टेनोग्राफी के लिए आप दो घंटे रोज का अगले आठ महीने तक देते रहें, एक कंटिन्यूअसली इस पे टाइम लगाते रहें तो मुश्किल नहीं लगेगा, हो जाएगा कवर। ठीक है, टीयर वन के बाद फुल फोकस आपको स्टेनोग्राफी की प्रैक्टिस पे देनी है और टाइपिंग पे देनी है। अब रूटीन क्या होना चाहिए आपका, ये एक आईडी के लिए आप हिसाब से मॉडिफाई कर सकते हैं। अगर आपने पहले मान लो इंग्लिश सब्जेक्ट पढ़ रखा है तो आप इंग्लिश क्यों पढ़ेंगे, आप जीके और रीजनिंग पे फोकस करेंगे, है ना। तो ये हर पर्सन टू पर्सन चीजें वेरी कर सकती हैं। बस मैं एक रफ आइडिया, एक बिगिनर के लिए क्या आइडिया होना चाहिए प्रिपरेशन का, वो बता रहा हूँ। ठीक है, अगर आप किसी कोर्स से तैयारी कर रहे हैं या आपके पास सारा मटेरियल, ठीक है, कोर्स फ्री या पेड दोनों तरीके से हो सकता है, लेकिन सारा मटेरियल आपके पास अवेलेबल होना चाहिए। ऐसा ना हो कि आप कुछ रैंडम वीडियोस देख रहे हैं यूट्यूब पे, उसमें आप फंस जाएंगे, आपको प्रिपरेशन का लेवल आपको पता ही नहीं चल पाएगा। ठीक है, आप एक कोर्स के साथ करेंगे तो पूरा स्ट्रक्चर्ड वे में सारी चीजें मिल जाएंगी। तो स्टार्टिंग में आपके शायद कुछ पेमेंट लगे, लेकिन एक बार पूरी तैयारी आप एक स्ट्रक्चर्ड वे में कर सकते हैं। अगर आपने कोई और एग्जाम की तैयारी ऑलरेडी की हुई है तो फिर आपको फिर प्रैक्टिस करनी है सिर्फ। ठीक है, बाकी अगर हम बात करते हैं यहाँ पे, तो जैसे पहले दो महीने क्या करें, डेली का अगर दो घंटे आप रीजनिंग को देंगे तो आपका रीजनिंग खत्म हो जाएगा। इसके बाद आपको रीजनिंग करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, सिर्फ आपको प्रैक्टिस या रिवीजन करनी होगी। इतने में रीजनिंग का कोर्स अच्छे से समाप्त हो जाता है। उसके बाद जीके की बात करूं तो दो घंटे जीके को दे लीजिए, कोई भी एक सब्जेक्ट उठा लीजिए। मान लो आप साइंस स्ट्रीम से हैं तो पहले साइंस से स्टार्ट कर दीजिए, फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी जल्दी आप कंप्लीट कर देंगे, फिर जो सब्जेक्ट्स आपने नहीं पढ़ रखे फिर उसे उठा लीजिए, तो जल्दी जल्दी कोर्स आपका वाइंड अप होता रहेगा। लास्ट में आप स्टेटिक पोर्शन करना, क्योंकि स्टेट जैसे मिसलेनियस पोर्शन या वो हो गया, तो क्योंकि बहुत सारी चीज़ें जनरल कोर्स में कवर हो जाती हैं तो फिर लास्ट में स्टेटिक करते हैं तो रिवीजन एक तरीके से हो जाती है। और लास्ट, सबसे लास्ट में current affairs, daily current affairs में अपना टाइम बिल्कुल भी वेस्ट मत कीजिए। मंथली करंट अफेयर्स की हम टॉप हंड्रेड आपको करवाते ही हैं आरबी के यूट्यूब चैनल पे, उसकी ई बुक भी देते हैं आपको, पीडीएफ भी देते हैं, सिर्फ वो कर लीजिए, वो आपके एग्जाम में बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होगा। पिछले डेढ़ साल के हमने ऑलरेडी डाले हुए हैं, हर महीने एक से दस तारीख के बीच में एक वीडियो आ जाती है पिछले महीने के टॉप हंड्रेड करंट अफेयर्स की, वो करते रहिए, ठीक। उसके बाद आपके पास यहाँ पे जीके के बाद आता है इंग्लिश सेक्शन, दो घंटे आप इंग्लिश के लिए दीजिए। इसमें आपके ऊपर आप कैसा करना चाहें, ऐसा हो सकता है कि डेढ़ घंटे ग्रामर कर लिया, आधे घंटे वोकेबलरी कर ली, या फिर एक घंटा ग्रामर एक घंटा वोकेबलरी, या फिर आप इसे स्प्लिट करना चाहें तो ऐसा भी कर सकते हैं, दो घंटे ग्रामर कर ली, एक घंटा वोकेबलरी, इंग्लिश को स्टार्टिंग में तीन घंटे दे लिया, बाद में और सब्जेक्ट को दो घंटे, थोड़ा बहुत मॉडिफिकेशन चल सकता है, लेकिन तीनों चीजें आप साथ में लेके चल सकते हैं। एक ही सब्जेक्ट पूरे दिन पढ़ेंगे तो बोरियत हो जाती है और दिमाग पे इतना बैठता भी नहीं है। जब भी एक सब्जेक्ट पढ़ के थक गए तो दूसरा सब्जेक्ट उठा लिया, that is the best plan. और साथ ही साथ आप स्टेनोग्राफी, दो घंटे स्टेनोग्राफी को दीजिए। अभी चाहे आप टाइपिंग सीखें ना सीखें, बहुत लोगों को टाइपिंग आती भी होगी, नहीं भी आती है कोई दिक्कत नहीं है, पहले आप स्टेनोग्राफी सीख लीजिए, ठीक है। जब स्टेनोग्राफी में थोड़े कंफर्टेबल हो जाएंगे दो से तीन महीने के बाद, फिर आप टाइपिंग स्टार्ट कर देना, टाइपिंग जल्दी आ जाती है, स्टेनोग्राफी में टाइम लगता है, ठीक है। अब आगे बढ़ता हूं मैं, पहले दो महीने आपके हो गए, तीसरे और चौथे महीने में आप क्या कर सकते हैं, देखो रीजनिंग कवर हो गई तो हर संडे को आप रिवीजन कर ली, थोड़ी प्रैक्टिस कर लिया, या रोज एक प्रीवियस ईयर का सेट लगा लिया रीजनिंग का, ये आप काम कर सकते हैं, अल्टरनेट डेज पे भी लगा लिया, ज्यादा कुछ नहीं करना, उसे आप बस रिवीजन करते रहें, जो आपने पढ़ा है वो काफी होगा। चार घंटे आप किसके लिए दें, जीके के लिए दें, ठीक है। अब पहले आप एक सब्जेक्ट कर रहे थे, अब दो सब्जेक्ट उठा लीजिए, दो दो घंटे, एक सब्जेक्ट दो घंटा, एक सब्जेक्ट दो घंटा डेली का। इंग्लिश के लिए वही दो घंटे आप देते रहिए, ठीक है। वोकैबुलरी की जैसे मैंने बताया अपनी मर्जी से स्प्लिट कर सकते हैं, और दो घंटे स्टेनोग्राफी के लिए सेम सीखने में। तो चार महीने, स्टार्टिंग के चार महीने में आपका रीजनिंग हो गया, आपका इंग्लिश भी कवर हो जाएगा, ठीक है। जो इंग्लिश मीडियम बैकग्राउंड के उनको अच्छे तरीके से, जो हिंदी मीडियम बैकग्राउंड के हैं उनके में मोटी मोटी चीजें कवर हो जाएंगी, उन्हें थोड़ी सी वोकैबुलरी और बाकी सारी चीजें या कॉम्प्रिहेंशन या रीडिंग अभी आगे और करनी पड़ेगी चीजों को बेहतर करने के लिए। और बाकी स्टेनोग्राफी, क्योंकि अब चार महीने हो गए, दो दो घंटे आपने रोज का दे लिया, तो स्टेनोग्राफी काफी हद तक आपको आ चुकी होगी। अब आपको क्या करनी पड़ेगी, बेसिकली अपनी स्पीड बढ़ानी पड़ेगी।
ठीक है। स्टेनोग्राफी आना और स्पीड में डिक्टेशन के साथ चीजों को लिखना और समझ पाना, ये दोनों अलग चीजें होती हैं। तो अब आपको अपनी स्पीड पे काम करना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे चार महीने तक का आपका ये सारा सिनेरियो कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद पांचवें और छठे महीने में आप ये कर सकते हैं कि रीजनिंग का तो वही हफ्ते में एक बार रिवीजन प्रैक्टिस कर ली, इंग्लिश का एक घंटा देते रहो जितना भी टाइम मिल रहा है। हिंदी मीडियम वाले हो तो आप रीडिंग पे ध्यान दो, न्यूज़पेपर रीडिंग वगैरह कर सकते हो, ठीक है, रिलेट कर सकते हो उसमें जो भी सेंटेंस है जो आपने पढ़ा उसमें क्या कौन कौन से ग्रामेटिकल रूल्स लग रहे हैं, ठीक है, उसमें कौन कौन से नए वर्ड्स आए उन वर्ड्स को अलग से लिख लिया, तो रीडिंग कर ली। या फिर कुछ आपको जैसे वोकैबुलरी आपकी वीक है तो वोकैबुलरी सेक्शन पे थोड़ा और ज़्यादा ध्यान दे लिया। फिर आप जीके, क्योंकि जब बड़ा सब्जेक्ट है, अब यहाँ पे डेली का पांच घंटे आप जीके के लिए निकाल सकते हैं, ठीक है, जिसमें आप जितना भी सेक्शन जीके का बचा हुआ है वो आप अगले दो महीने में कोशिश करेंगे कि वाइंड अप हो जाए। छह महीने के अंदर हमारी लगभग तैयारी पूरी हो सकती है, ठीक है। ये मैंने कहा छह महीने के अंदर आपकी लगभग पूरी तैयारी हो जाएगी। स्टेनोग्राफी भी आपको आ चुकी होगी यहाँ पे, और आप टाइपिंग भी यहाँ पे साथ के साथ स्टार्ट करके एक घंटा टाइपिंग का देंगे तो दो से तीन महीने में टाइपिंग बहुत अच्छी हो जाएगी आपकी, ठीक। टाइपिंग कैसे सीखनी है, कौन कौन से फ्री टूल्स अवेलेबल है, उसके लिए मैंने एक सेपरेट वीडियो बना रखी है आपको, are how to learn typing free of cost space RB लिखोगे तो आपको मेरी वीडियोस दिख जाएंगी, आप वहां से सारी चीजें कर सकते हैं। अपने घर बैठे बैठे मोबाइल से कीबोर्ड को अटैच करके टाइपिंग सीख सकते हैं, अगर कंप्यूटर नहीं है आपके पास, ये भी हो जाएगा। सातवें और आठवें महीने में आप क्या कर सकते हैं, एक ऑल्टरनेट डे पे एक फुल लेंथ मॉक टेस्ट दे दीजिए। एग्जाम जब आने वाला हो टीयर वन का तो पंद्रह दिन पहले डेली का एक फुल लेंथ मॉक दे सकते हैं, ठीक है। बाकी अब चार घंटे जीके को देते रहिए, क्योंकि जीके काफी ज्यादा स्कोरिंग है। जीके और इंग्लिश दोनों को ही आपको ज्यादा टाइम देना पड़ेगा, ठीक है। तो जीके अपना ज्यादा से ज्यादा पढ़ लेंगे आप तो आसानी रहेगी, एग्जाम में एकदम स्कोर बाकी लोगों से ज्यादा इंप्रूव आपका हो जाएगा और टॉप पोस्ट तक आप पहुंच पाएंगे। तो इसमें आप रिवीजन करते रहिए, प्रीवियस ईयर पेपर पिछले चार साल के कम से कम फोर ईयर के आपको एसएससी के सभी एग्जाम्स के पीवाईक्यू इसमें आप जीके के सोल्व करिए। ऐसी रीजनिंग में भी आप पीवाईक्यू कर सकते हैं, मैथ्स में भी कर सकते हैं। कम से कम चार साल के सभी एसएससी के एग्जाम्स की जीके के पीवाईक्यू जरूर करके जाएं। और stenographer और टाइपिंग के लिए अब आप एक एक घंटा देते रहें अपना लास्ट में भी। जब एग्जाम वाला मंथ हो उस महीने चाहे तो आप इसे स्किप कर सकते हैं, स्टेनोग्राफी की प्रैक्टिस और टाइपिंग वाला पार्ट। टीयर वन होते ही अगर हमें लगा हमारा पेपर अच्छा गया तो फिर फुल टाइम अपना स्टेनोग्राफी को डिवोट करेंगे। क्लियर हो गया? तो ये एक बहुत अच्छा प्लान आप लोगों के लिए हो सकता है अगर आप फॉलो करोगे तो। इसमें एक दो महीने ऐसे ही गुजार दोगे बातों करने में, सोचने में, करूं ना करूं, तो सब बेकार है, ठीक है। कम से कम आपका जो तीन सेक्शंस है, मैं जीके, इंग्लिश, रीजनिंग, इन्हें तो आप अच्छा करते हुए चलिए और स्टेनोग्राफी भी अभी से स्टार्ट करिए, लास्ट मोमेंट पे कुछ फायदा नहीं है, ठीक है। और जब टीयर वन हो जाए तो डिक्टेशन करना है आपको डेली, ठीक है, तीन चार से छह घंटे लगाइए और अपनी स्टेनोग्राफी की अच्छे से प्रैक्टिस करिए, जिससे कि स्किल टेस्ट में कोई भी दिक्कत ना आए। कई बार जब आप एग्जाम देने जाते हैं तो स्पीकर्स में जो वॉइस आती होती है वो क्लियर नहीं होती। जिन लोगों की स्पीड कम होती है ना स्टेनोग्राफी की, वो घबरा जाते हैं, पैनिक कर जाते हैं, फिर पेपर खराब कर देते हैं, ठीक है। ऐसा आपके साथ नहीं होना चाहिए। stenographer के लिए हमने एक नया बैच भी लॉन्च किया है, जिसके अंदर आपको सारे सब्जेक्ट्स इंग्लिश हो गया, जीके हो गया, रीजनिंग हो गया, ये सारे सब्जेक्ट्स कंप्लीट पढ़ाए जाएंगे। इनकी क्लासेस की पीडीएफ्स भी आपको प्रोवाइड करी जाएंगी, रिकॉर्डेड फॉर्म में सारे वीडियोज आपको मिल जाएंगी अभी से, जिससे कि कोई दिक्कत ना आए। 26 जनवरी से टारगेट बैच भी, 26 फरवरी से टारगेट ग्रुप भी स्टार्ट हो जाएगा, जिसमें डेली बेसिस पे हम टारगेट देंगे, तो आप वो टारगेट्स भी फॉलो कर सकते हैं। आपकी मर्जी है, करना चाहें करें, नहीं तो नहीं, बट कर लोगे तो आपकी कंसिस्टेंसी बन जाएगी। अगर बिगनर हो तो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेंगे। और फिर हमारे पास होगा कि हमें किस तरीके से आपका कोर्स करवाना है, तो हम आपको बताते रहेंगे, आज आप ये करिए, अगले दिन ये करिए, अब टेस्ट दीजिए, इसके अंदर जो टेस्ट होंगे वो भी हम प्रोवाइड करेंगे। पूरे फुल लेंथ टेस्ट तो stenographer के हम नए नहीं बनाएंगे, लेकिन आपको प्रैक्टिस के लिए सेक्शनल टेस्ट हो गए या बहुत सारी चीज़ें RBE की वेबसाइट पे हमने ऑलरेडी डाली हुई, उनमें से मैं आपको बताता रहूंगा कब कौन सा टेस्ट देना चाहिए, कैसे कैसे आपको प्रैक्टिस करनी है, कैसे रिवीजन करनी है। तो टारगेट्स में वो सारी चीज़ें फिर हमारे ऊपर आ जाती है कि हम आपको कैसे कवर कराएं। तो उसके टारगेट्स भी 26 फरवरी से स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है। और इसके अंदर ये तो आपका हो गया नॉर्मल। इंग्लिश की shorthand की क्लासेस भी प्रोवाइड करी जाएंगी, english stenography भी सिखाई जाएगी, हिंदी भी। आपको सिर्फ एक सीखनी है, जब आपका एग्जाम क्लियर हो जाएगा तो उसके बाद आप चाहे तो दोबारा से कोर्स लेके दूसरी सीख सकते हैं, तो उसके लिए आपको पूरा कोर्स परचेज करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। स्टेनोग्राफी के जो कोर्स है इसके अंदर हमने ये 1499 रखा गया है, जिसमें 9 मंथ्स वैलिडिटी के साथ ये आपके लिए इनफ रहेगा आपके एग्जाम की प्रिपरेशन के लिए, ठीक है। अगर आप 15 मंथ्स का ऑप्ट करना चाहते हैं, अगले साल का तैयार कर रहे हैं, तो आप फिर यहाँ पे ये 1999 का फाइव फिफ्टीन मंथ्स वैलिडिटी वाला भी देख सकते हैं, ठीक है। ये आपके ऊपर है, बाकी 9 मंथ्स वाला भी मेरे हिसाब से तो इनफ रहेगा, ठीक है। उसके बाद क्या क्या कोर्स के अंदर चीजें होंगी, जो इंग्लिश में स्टेनोग्राफी सिखाई जाएगी वो पिटमैन बुक को फॉलो करके कराई जाएगी, तो ये वाली बुक आपको लेनी पड़ेगी मार्केट से, ले लेना तो बेस्ट है, वरना पीडीएफ तो क्लास में जो जो सिखाई जाएंगी वो कराते प्रोवाइड कराते ही रहेंगे। और हिंदी मानक स्टेनोग्राफी आपको सिखाई जाएगी हिंदी के लिए, ठीक है। डिक्टेशन टाइम टू टाइम जैसे जैसे हम आगे बढ़ते रहेंगे कोर्स के अंदर तब प्रोवाइड करी जाएगी। अभी हमने दोनों सेक्शंस की लगभग 10-10 वीडियो डाल दी है, english stenography की भी हिंदी की भी। धीरे धीरे हो सकता है इस मंथ के एंड तक या नेक्स्ट मंथ तक ये सारी की सारी जितनी भी क्लासेस होंगी वो मेजर पूरी हो जाएंगी स्टेनोग्राफी वाली, shorthand वाली। और उसके बाद हम टाइम टू टाइम डिक्टेशन इसके अंदर ऐड करते रहेंगे, लगभग 20 प्लस हम डिक्टेशन देंगे, ठीक है। और उसके बाद और डिक्टेशन भी कोशिश करेंगे अलग अलग स्पीड पे आपके लेवल के हिसाब से हम प्रोवाइड करें, जो अपने आप में बहुत बेस्ट होगा आपके लिए, जो कहीं और नहीं मिलेगा। और साथ के साथ आपको टीचर्स टेलीग्राम ग्रुप में आपको दोनों टीचर्स का एक्सेस होगा, जो english shorthand सिखा रहे हैं, जो हिंदी, जिससे कि कोई भी क्वेरी हो वो साथ के साथ आपकी क्वेरी को रिजोल्व करते हुए चले, ठीक है। तो एक तरह से मेंटरिंग आपको साथ के साथ वहां पे मिलती रहेगी इस पर्टिकुलर सेक्शन में, क्योंकि आपके लिए बिल्कुल नया है, ठीक है। जीके इंग्लिश रीजनिंग का कंप्लीट कोर्स, पीडीएफ सारी चीज तो आपको मिलेगी। प्रीवियस ईयर के stenographer के पिछले 2-3 साल के पेपर चैप्टर वाइज भी वैसे भी, उसके अलावा एसएससी के सभी एग्जाम्स के, क्योंकि मैंने कहा सभी एग्जाम्स के आपको प्रीवियस ईयर पेपर सॉल्व करने हैं, तो वो सारे तीन चार साल के आपको प्रोवाइड किए जाएंगे प्रैक्टिस के लिए, ठीक है। टेलीग्राम ग्रुप होगा, आपकी जो भी क्वेरी है उसके लिए, टारगेट्स के लिए एक अलग से टेलीग्राम ग्रुप होगा। ये हो गया स्टेनो के लिए। अगर आपको लगता है यार मुझे मैथ्स इंग्लिश, मुझे सॉरी इंग्लिश जीके रीजनिंग ऑलरेडी आती है, तो आप खाली shorthand वाला कोर्स भी ले सकते हैं। इसकी हमने प्राइस फोर डबल नाइन रखी हुई है। इसमें english shorthand और hindi shorthand दोनों की क्लासेस मिलेगी। इनकी डेमो क्लासेस भी अभी यूट्यूब पे अपलोड कर दी जाएंगी, तो आप देख सकते हैं, ठीक है। और वैलिडिटी ट्वेल्व मंथ्स इसकी रहेगी, तो आप अलग से shorthand सीखना चाहें खाली तो उसका ऑप्शन भी अवेलेबल है आप लोगों के लिए, ठीक है। और ऑफिसर बैच के जो यूजर्स हैं उनके लिए कुछ भी पे नहीं करना, उनके लिए shorthand या stenographer की क्लासेस उसी के अंदर इंक्लूड कर दी गई हैं। मैंने आपको हमेशा बताया ऑफिसर बैच एक ऐसा बैच हमने रखा है कि इसके अंदर आपकी किसी भी एग्जाम की कोई भी प्रिपरेशन छूटेगी नहीं, चाहे वो stenographer एग्जाम हो तो उसके लिए shorthand की क्लासेस भी अब अवेलेबल करा दी हैं। मैथ्स इंग्लिश जीके रीजनिंग तो था, मॉक टेस्ट सीरीज तो ऑलरेडी थी उसके अंदर सीजीएल सीएचएसएल के लिए, प्रैक्टिस टेस्ट तो अलग के अलग थे। हिंदी सब्जेक्ट जो कि जैसे जीडी में पूछ लिया या फिर आप यूपी पुलिस कांस्टेबल दिया हो आपने या कोई और एग्जाम दिया हो, तो उसके लिए हमने हिंदी भी इसके अंदर अपलोड करा दी है, जिससे कि कोई भी स्टेट एग्जाम्स भी आप दे रहे हैं वन डे एग्जाम, या फिर एसएससी का कोई भी exam CGL CHSL cpo steno MTS कोई भी एग्जाम हो, सारा कोर्स आपको एक ही जगह पे मिल जाए, एक ही जगह पे आपके डाउट सॉल्व हो जाए, एक ही जगह पे आपको टेस्ट मिल जाए, आपका कहीं भी आपको मूव ना करना पड़े, ठीक है। क्योंकि आज के टाइम में भटकाव होता है कि एक चीज यहाँ पे करी फिर उसके लिए दूसरा चैनल, और यूट्यूब पे स्क्रॉल करते टाइम भी इतनी एडवर्टीजमेंट्स आती हैं और इतना अलग अलग चीज़ों की तरफ हम अट्रैक्ट हो जाते हैं कि हम पढ़ाई करने यूट्यूब पे आए हैं और पता चला वहाँ पे हम रील्स देख रहे हैं, ठीक है। मोटिवेशन लेते जा रहे हैं पूरे दिन बैठ के, या मोटिवेशन नहीं ले रहे तो कुछ और तरह की मोटिवेशन ले रहे हैं, ठीक है। लेकिन पढ़ाई से डिस्ट्रैक्ट ना हो, तो इसलिए हमने कोशिश करी है कि एक ही जगह पे एक ही एप्लीकेशन के अंदर आपको सारा का सारा मटेरियल प्रोवाइड किया जाए। आपके एसएससी का कोई भी एग्जाम हो आपकी तैयारी रुके ना। बाकी इंडिविजुअल कोर्सेज तो हर सब्जेक्ट के हमारे हैं ही, तो आपको कोई एक आधा सब्जेक्ट ही पढ़ना है तो आपको फिर पूरा पे करने की जरूरत नहीं है, वो सब्जेक्ट की क्लासेस आप कर सकते हैं। I hope this video is beneficial to all of you. आपकी कोई भी क्वेरी रहती है तो कमेंट सेक्शन आप लोगों के लिए खुला है, आप उस पर कमेंट कर सकते हैं। अगर आपको कोर्स से रिलेटेड कोई भी इंक्वायरी चाहिए तो हमारा जो व्हाट्सएप नंबर है आप उस पर व्हाट्सएप कर सकते हैं या कॉल कर सकते हैं सेवन थ्री जीरो थ्री सिक्स। तो वहाँ पे आपको मंडे टू सैटरडे आपको रिप्लाई मिल जाएंगे। जनरली आप ग्यारह से पाँच करेंगे तो बेटर है कि हो सकता है रिसीव हो जाए कॉल। अगर उसके बाद आप करते हैं या कभी आपकी कॉल रिसीव नहीं होती या व्हाट्सएप पे रिप्लाई नहीं जाता तो विद इन ट्वेंटी फोर आवर्स या तो आपके पास कॉल आएगी या फिर व्हाट्सएप का रिप्लाई आएगा, अगर आपकी कोर्स रिलेटेड कोई भी क्वेरी है तो, ठीक है। तो आई होप आपको सारी चीज़ें क्लियर हैं। Bye bye everyone, take care, have a nice day and जय हिंद।